आपने तो बहुत बार ठंडी ठंडी कुल्फियाँ खाई होगी, पर आज मैं आप लोगों के लिए गरम गरम kulfi लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है। घर के रखे सामानों से आप इसे आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए इसे कैसे बनाया जाता है देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने चार उबले हुए आलू ले लिया, उसे मैं इस तरीके से मैश कर रही हूँ। चाहो तो आप यहाँ पर कद्दूकस की हेल्प से भी कद्दूकस कर सकते हैं या फिर हाथ से भी अच्छे से इसे मैश कर सकते हैं। और आलू जो है मैंने अपने चार लिए, आप अपने अनुसार कम ज़्यादा यहाँ पर कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं आलू बहुत अच्छे से मैश हो गई है। तो उस पर मैंने बारीक कटा हुआ एक प्याज डाला, बारीक कटा हरा धनिया, शिमला मिर्च डाला, गाजर डाला और डाला इस पर कद्दूकस किया हुआ फ्रेश मटर। और चाहो तो आप यहाँ फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। उसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक डाला, काली मिर्च और चिली फ्लेक्स डाला। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया। चाहो तो आप हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं आज ये रेसिपी ख़ास तौर पे बच्चों की डिमांड पे बना रही हूँ, तो हरी मिर्च यहाँ पर मैं ऐड नहीं की हूँ फ्रेंड्स। चाहो तो आप अपने अनुसार हरी मिर्च ऐड कर सकते हो, अगर आपके यहाँ बच्चे हरी मिर्च खाते हो तो। और ये देखिए मैंने बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसकी एक स्लरी बना लेनी है। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा कटोरी मैदा ले लिया है, है ना। उस पर डालेंगे हम आधी चम्मच नमक स्वाद के अनुसार और इस पर डालेंगे पानी। बस तीन इंग्रेडिएंट से आपको इसकी स्लरी बना लेनी है। पानी डाल करके इसे अच्छे से इसका थिक बैटर तैयार कर लेना है। एक जो इसका घोल होना चाहिए ना, वो गाढ़ा होना चाहिए। और फ्रेंड्स, आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि रोज़ मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की नई नई रेसिपी लेकर आती हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हमारा जो बैटर होना चाहिए ना, इस तरीके से होना चाहिए, थोड़ी गाढ़ी होनी चाहिए। और ये देखिए मैंने यहाँ पर ब्रेड क्रम्स भी रख लिया है। और इस तरीके से मैंने सबसे बच्चों की जो छोटी वाली ग्लास होती है ना, मैंने वो ले लिया है बचपन वाली। चाहो तो आप यहाँ पर kulfi मेकर भी ले सकते हैं अगर आपके पास हो तो। मेरे यहाँ नहीं है अभी kulfi मेकर, तो इस वजह से मैं आपको ग्लास में बनाना बता रही हूँ। तो बस इस तरीके से आपने जो मिक्स किया उसे आपको अच्छे से इस तरीके से डाल लेना है। और यहाँ जो छोटी ग्लास है ना, उस पर मैंने पॉलीथीन लगा कर रखी है, ताकि जब हम इसे डिमोल्ड करेंगे तो आसानी से वो निकल जाए। और यहाँ पर ये देखिए मैं आइसक्रीम की जो स्टिक आती है ना, वो मैंने लिया है। बस इस तरीके से आपको ये देखिए बहुत आसानी से ये निकल जाती है और बहुत अच्छी यहाँ पर शेप भी आ गई है। ये देखिए, चाहो तो आप इसे कटोरी में भी बना सकते हैं, जो थोड़ी सी लंबी वाली कटोरी होती है ना, उस पर भी बना सकते हैं, छोटे से ग्लास में भी बना सकते हैं, आइसक्रीम वाली जो kulfi वाली मेकर होती है ना, उस पर भी बना सकते हैं, है ना। और इसे हम अच्छे से सेट कर लेंगे। बहुत ही प्यारा सा शेप आया एकदम मशरूम की तरह, है ना। बच्चे बड़े शौक से खाते हैं ये सब ऐसा देखकर। और ये सारे वेजिटेबल्स हैं तो बहुत ही हेल्दी होता है। और इसी के साथ अगर आपके पास कोई भी मोल्डिंग ना हो तो हाथ से भी आप बना सकते हैं। ये देखिए, बस आपको इस तरीके से हाथ में लेना है, आइसक्रीम की स्टिक रखनी है, उसके ऊपर फिर से यहाँ पर हमें बैटर लेना होता है, मिक्सर लेना होता है। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से यहाँ पर आप आसानी से इसे एक शेप दे सकते हैं। ये देखिए, तो इस तरीके से दबाते हुए हम यहाँ पर एक शेप दे देंगे।
ये देखिए, बहुत ही शानदार यहाँ पर हमारे एक और शेप बन करके तैयार हो गया। तो आप कोई भी अपने अनुसार शेप दे सकते हैं। अब हमें देखिए, मैंने इस तरीके से सारे जो है शेप दे दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, जो हमने मैदे का जो घोल स्लरी बना के रखा था ना, वो हमें उस पर हमें इस तरीके से अच्छे से डिप कर लेना है। ये देखिए, मैंने बोला था ना आपको गाढ़ी इसलिए रखे ताकि बहुत ज़्यादा उसमें से ना बहे। जो भी एक्स्ट्रा है वो हम हटा देंगे उसी स्लरी पे। अब हम क्या करेंगे, ये जो ब्रेड क्रम्स होता है ना, मतलब ब्रेड घर पे रखा होता है, उसे हमें मिक्सर जार में पीस लेना है। तो यहाँ पर ब्रेड क्रम्स भी बन गई है हमारी, है ना। तो इसी तरीके से आपको ब्रेड क्रम्स अच्छे से कोटिंग कर लेनी है। ये देखिए, है ना, इस तरीके से अच्छे से हम यहाँ पर कोटिंग कर लेंगे, है ना। जो एक्स्ट्रा है वो हटाते हुए हमें गरम तेल पे इसे फ्राई कर लेना है। तेल बहुत ज़्यादा गरम नहीं होना चाहिए, मीडियम आंच पे ही गरम होना चाहिए। और आप उसे इस तरीके से जब डालेंगे तो गैस की फ्लेम को आप लो कर दीजिए। लो फ्लेम पे आप अच्छे से इसे दो से तीन मिनट पलटते पलटते पका के उसकी जो फ्लेम है उसे बढ़ा दीजिए, है ना। चार से पाँच मिनट में बहुत अच्छे से ये फ्राई हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके घर में भी सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है ये रेसिपी। देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। थोड़ा सा यूनिक रेसिपी है तो सबको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना अनुभव हमारे साथ शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। आपके प्यारे प्यारे कमेंट करना मुझे बहुत अच्छा लगता है ताकि मैं आपका थैंक्स कह सकूँ, इस वजह से कमेंट ज़रूर करिएगा। और ये देखिए, मैंने सारे यहाँ पर जो हमारी गर्मा गर्म kulfi है वो मैंने बना करके तैयार कर लिया है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर सर्व कर रहे हैं। तो आप इसे अपनी मनपसंद कोई भी चटनी या फिर टोमेटो सॉस, शेजवान चटनी, मायोनीज किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी क्रंची बनी है। आई होप आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो फ्रेंड्स। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज की ये रेसिपी कैसे लगी। और हाँ फ्रेंड्स, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रोज़ इसी तरह की नई नई रेसिपी लेकर आती हूँ। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं बहुत जल्द नए रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye, take care friends.